फ्रेंड्स, आज मैं दिखाने वाली हूँ साधारण से दिखने वाली alsi ke laddu, लेकिन यहाँ मैंने ऐसा जानकारी देने वाली हूँ आप सब हैरान रह जाओगे। ये टेस्ट एंड ट्रायल है, हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, लेकिन सही समय में सही मात्रा में लेना ज़रूरी है। चलिए मैं laddu बनाते आपको सारे जानकारी देती हूँ। यहाँ मैंने पान गर्म होने रख दिया है। इसमें डालेंगे वन एंड हाफ कप अलसी के बीज। इसे ज़्यादा मात्रा में खट्टे नहीं बनाना चाहिए, सिर्फ पंद्रह दिन के लिए बना के रखेंगे। वो ख़त्म होने के बाद दोबारा बनाएँगे। इसे बनाना इतना आसान है, जब चाहे झटपट बना सकते हैं, तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये अलसी हर जगह हर समय में आसानी से मिल जाता है। इसे कई जगहों पर तीसी भी कहा जाता है। इस अलसी के बारे में जितना बताऊं उतना कम है। इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होता है, जैसे vitamin D, vitamin B twelve, omega three, high fibre, good amount of protein. इससे बीपी कंट्रोल में रहता है, हार्ट की बीमारी कंट्रोल में रहता है, वेट लॉस होता है एंड एलडीएल और बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं ना, वो बैड कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, which may help reduce the risk of heart attack. अब पाँच मिनट हो गए हैं, अब अच्छे से भुन गए हैं। ये इतना भुना हुआ काफ़ी है। अब स्टोव बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये ठंडा हो चुका है। अब इसे हम एक मिक्सी जार में डालेंगे। मिक्सी जार में डाल के इसे ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं, थोड़ा दरदरा ही पीसेंगे। ये हो गया है, इसे थोड़ा दरदरा ही पीसा है, ज़्यादा पतला नहीं बनाया है। अब इसमें थोड़ा सा निकाल के अलग रखेंगे। ये बताती हूँ क्यों। हमें तीन चार चम्मच जितना मैंने हम यहाँ सिर्फ गुड़ का ही इस्तेमाल करेंगे, चीनी का नहीं। यहाँ मैंने गुड़ का पाउडर लिया है आधा कप। आपके पास पाउडर फॉर्म में नहीं है तो गुड़ को कूट के भी डाल सकते हैं। अभी देखिए ये थोड़ा चिपचिपा बन गया है, इसे हम आसानी से laddu बना सकते हैं। ये laddu बनाने के लिए तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बाउल में निकालेंगे। इसमें और कुछ भी नहीं मिलाना है, सिर्फ गुड़ और अलसी के बीज का पाउडर, और दोनों मिला के हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे छोटा-छोटा गोली जितना हमने laddu बांधना है। मैंने पहले कहा था जितना मात्रा में लेना चाहिए वो मैं बताऊंगी। वैसे हमने, अ, इसका तासीर है गरम, इसीलिए हमने इसे ज़्यादा नहीं लेना है। थोड़ा इतना गोली जितना छोटा-छोटा ही हमने laddu बना के इसे सुबह-सुबह एक गिलास पानी पीने के बाद इसे रोज़ एक-एक laddu खाना है।
बच्चे लड्डू पसंद करते हैं तो उनको लड्डू के फॉर्म में बना के दे सकते हैं, लेकिन बड़ों को ऐसे लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ज़्यादा गुड़ पड़ता है। बड़ों को ऐसे पाउडर फॉर्म में थोड़ा सा गुड़ मिला के अच्छे से मिक्स करके एक डब्बे में भर के रख देना चाहिए। सुबह सुबह उनको खाली पेट, खाली पेट मतलब एक गिलास पानी पीने के बाद, गर्म पानी हो ठंडा पानी हो कुछ भी हो, एक गिलास पानी पीने के बाद एक छोटे चम्मच में उन्हें इसको लेना है। इसे कांच की या स्टील की बर्तन में भर के रखना है। इसे प्लास्टिक में बिल्कुल नहीं भर के रखना है। मैंने यहाँ कांच का कंटेनर अच्छे से वॉश करके लिया है, इसमें भर के रख दूँगी। रोज़ एक एक चम्मच, छोटा चम्मच, बड़ा भी नहीं है, एक छोटा चम्मच रोज़ इसे लेना है। हर रोज़ तीन महीने लगातार इसे लीजिए, उसके बाद रिज़ल्ट खुद ब खुद आपको पता चलेगी। स्किन में, हेयर में, हेल्थ में, सब में फ़र्क देखने को मिलेगा। अगर आपको ये recipe और जानकारी अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और और अच्छे recipe आपके सामने ला सकूँ। फिर मिलते हैं और एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी। धन्यवाद।